नमस्कार दोस्तों, R S designer stitching में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में ब्लाउज का बैक नेक डिज़ाइन बनाना बताएंगे। तो इस तरह देखिए हमने इसे कट किया है। लंबाई रखी है साढ़े चौदह इंच, शोल्डर साढ़े पाँच इंच, आर्म होल छः इंच। अब गले की लंबाई का निशान लगाएंगे। चौड़ाई हमने ली है ढाई इंच और लंबाई इसकी साढ़े दस इंच, थोड़ा सा और बढ़ेगा, ग्यारह इंच पूरी लंबाई हो जाएगी। अभी हमें गले का निशान करना है, तो इस तरह से गले का निशान करेंगे और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा और हमारा बढ़ा। उसके बाद हमें निकालना है इसे बुकरम के ऊपर। तो अब इस तरह से निकाल लेंगे। तो हमने निकाल लिया, गले की कटिंग हो गई है। अब हमें अस्तर और कपड़े पर सिलाई लगानी है। तो अब इस तरह से सिलाई लगाएंगे अस्तर और कपड़े दोनों पर। अब इसको पलटते हुए किनारे से एक सिलाई हमें और लगा देनी है। तो ये हमने लगा दिया। अब साइड से सिलाइयाँ लगा देंगे। तो ये सिलाई डाल दी है। अब जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट कर लेना है। तो इस तरह से कट करेंगे। उसके बाद गले को बनाना है तो पहले इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये हमने देखिए इस तरह से कट कर लिया। अब सेंटर लाइनिंग इस पर निकाल लेनी है। तो इस तरह से देखिए निकाल लेंगे और निकालने के बाद अब हमें गले को लेना है, उसको कपड़े पर रखते हुए इस तरह सिलाई लगा लेनी है। अब पूरे पर इस तरह से सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई लगा ली है। अब देखिए दोनों निशानों को मिलाकर रखेंगे और पूरे गले पर जहाँ से गले का निशान है वहीं से सिलाई लगानी है। तो अब इस तरह सिलाई लगाकर गले को हमें तैयार करना है। पहले सिलाई लगा लेंगे, उसके बाद इसे कट करना है।
तो ये सिलाई इस तरह से देखिए हमने डाल दी है। अब इसे कट करेंगे। तो इस तरह हमें कट कर लेना है। तो हमने देखिए इस तरह से कट कर लिया। कट करने के बाद पूरे गले पर हमें कट लगाने हैं। थोड़ी थोड़ी दूरी पर कट लगाएंगे। उसके बाद पट्टी को हमें पलटना है। कैनवस पट्टी को जो ये ली है बुकरम पट्टी, उसको पलटना है अंदर की तरफ और ऊपर से गले पर एक सिलाई लगा लेना है। तो अब इसको इस तरह से पलटेंगे और गले के ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे। तो पूरे गले पर अब इस तरह से सिलाई लगाकर गले को तैयार करेंगे। उसके बाद इस पर डिजाइन हमें तैयार करना है। तो ये देखिए सिलाई लगा ली है, गला हमारा इस तरह तैयार हुआ। अब हमें इस पर डिजाइन्स बनाना है। उसके लिए हमें लेना है, देखिए इस तरह से कपड़ा लेना है। तो इस तरह से कपड़ा लेंगे जो कि फ्रिल बनाएंगे बाहर। एक तरफ से हमने मोड़कर सिलाई लगा ली है। उसके बाद एक इंच दो पॉइंट की आएगी, एक इंच दो पॉइंट की आएगी। तो इस तरह से फ्रिल हमें बना लेना है पूरे पर और सिलाई लगा लेना है। फ्रिल बाहर ही तैयार करके उसके बाद गले पर लगाएंगे। तो पहले बाहर ही तैयार कर लेंगे, उसके बाद लगाएंगे। चाहे तो गले पर भी डायरेक्ट बना सकते हैं या इस तरह से बाहर बनाकर इसको गले पर लगा सकते हैं। जितनी लगेगी गले पर, पूरे गले पर ये रहेगी। तो जितनी गले पर लगेगी इस तरह से पहले बनाकर इसे रेडी करना है, उसके बाद गले पर लगाना है। बिल्कुल छोटी छोटी सी चुनट पास पास देते हुए फ्रिल बनाएंगे। ज़्यादा बड़ी चुनटें इस पर नहीं देंगे और ज़्यादा दूरी पर नहीं देना है, बिल्कुल पास पास। छोटी चुनट देंगे तो बिल्कुल पास पास ही चुनट निकालते हुए इस तरह से हमें सिलाई लगाना है। तो ये हमने फ्रिल बना ली है। अब देखिए इसको इस तरह से लगा लेना है। अब गले वाली साइड से थोड़ा सा छोड़ते हुए इसे रखेंगे। तो इस तरह थोड़ा सा छोड़ते हुए रखना है। गले के साइड से दो पॉइंट बाहर की तरफ रखते हुए ही सिलाई लगाना है। तो इस तरह से पूरे पर अब सिलाई लगाएंगे। तो ये हमने देखिए फ्रिल लगा लिया है। फ्रिल लगाने के बाद अब हमें इस पर देखिए डोरी बना कर लेनी है और कट कर लेनी है दो दो इंच की। दो इंच से थोड़ी छोटी ही लेंगे। और इस तरह देखिए जहाँ से हमने फ्रिल पर सिलाई लगाई वहीं से डोरी को रखते हुए लगाना है, गले वाली साइड करते हुए। तो इस तरह से जो डोरी हमने बनाकर कट की है उसको पूरे गले पर अब इस तरह लगा लेंगे। तब ये पूरे गले पर रहेगी। ये डिजाइन गले वाली साइड से इस तरह लगाना रहेगा। एक बराबर से लगाएंगे, बीच में गैप नहीं देना है। एक बराबर से रखते हुए अब पूरे गले पर इसको इस तरह से लगा लेंगे।
तो इसी तरह से देखिए अब पूरे पर लगा लेना है। तो हमने इसे लगा लिया। इसे लगाने के बाद इस तरह से तिरछे कपड़े पर पट्टी बनाकर तैयार करके लगानी है। यहाँ पर पट्टी हमने तैयार कर ली है। अब इस तरह इसको लगा देंगे। सीधे कपड़े पर नहीं लेनी है, ये गले पर लगाएंगे तो तिरछे कपड़े पर बनाना है पट्टी को। और साइज देखिए आधा इंच से कम ही चौड़ाई ली है। बस यहाँ पर दोनों की सिलाई कवर करने के लिए पट्टी लगाएंगे। पट्टी के दोनों तरफ से सिलाई डालना है बिल्कुल किनारे से। तो दोनों तरफ से सिलाई डालते हुए इस तरह से हमें पट्टी को लगा लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने पट्टी लगा दी है। उसके बाद अब हमें इस तरह से अब इस पर मोतियाँ लगानी है। अब ये डोरी वाली डिजाइन्स पर पूरे डिजाइन्स पर एक एक करके मोती लगा लेंगे। उसके बाहर फ्रिल पर भी लगाएंगे। तो पहले इस पर लगा लेंगे, उसके बाद हमें पट्टी के नीचे फ्रिल पर भी लगानी है एक एक करके थोड़ी थोड़ी दूरी पर पूरे गले पर। अब ये वाली मोती पहले कंप्लीट करेंगे लगाकर, उसके बाद आगे की लगाएंगे। तो हमने मोतियाँ लगा ली है। अब देखिए इस तरह से चौकोर कपड़ा लेंगे, तीन इंच का चौकोर लिया है और इस तरह से डिजाइन हमें बनानी है। सात आठ डिजाइन इस तरह की लगेंगी, तो इसी तरह से बना लेनी है। अब इसी धागे में जो बाकी डिजाइनें बनाई है उसको डाल लेना है। तो सभी को इस तरह से डाल लेंगे। तो चार हमने डाली, अभी इसमें तीन और डाल लेंगे। सात डिजाइनें पूरी डालेंगे और उसके बाद लगाना है इसे। तो पहले इसको डालकर इस तरह से बना लेंगे। अब धागे को टाइट से खींचना है और देखिए दोनों को पकड़ते हुए सिलाई से यहाँ पर लगा लेना है इस तरह से। इस तरह बनाने के बाद अब इसको यहाँ पर रख के लगा लेंगे। तो इस तरह से लगा लेना है और बीच में एक बटन लगानी है। तो इस तरह गोल्डन बटन लगा देंगे यहाँ पर और इसके चारों तरफ से हमें मोती लगा लेनी है। तो इसे लगाने के बाद अब इस पर मोतियाँ लगा देंगे। तो हमने मोती लगा दी है। अब हमें लटकन बना लेनी है इस तरह कपड़े की। तो इस तरह से लटकन बना लेंगे और देखिए तीन लटकन इस तरह लेना है, तीन लगाएंगे यहाँ पर।
दो और इसी तरह बना ली है। अब देखिए इस तरह से लगा देना है। अब इसमें मोती डाल लेंगे जितनी बड़ी लगेगी, या तो फिर डोरी ले सकते हैं, गोल्डन डोरी पर लगा कर लगा सकते हैं, या इस तरह से मोती डाल सकते हैं। तो इसमें मोतियाँ डाल लेंगे और इस तरह यहाँ पर ले ले जाकर लगा देंगे। तो इसी तरह से लगा लेनी है। देखिए हमने एक लगाई, अब इसी तरह से दो और लगा देंगे। बीच इसके साइड से दो लगेंगे, एक इस साइड से, एक उस साइड से, और थोड़ी छोटी लगेगी इससे। जो ये हमने ये वाली ली है इससे थोड़ी छोटी लेंगे, उसमें कम मोतियाँ डालेंगे, तीन या चार ही डालेंगे और इस तरह से इसको लगा लेंगे। और इसके साइड से एक और लगा लेनी है। तो इस तरह मोतियाँ लगा ली है, डिज़ाइन हमारा तैयार हुआ। अब दोनों प्लेट्स बना देंगे। तो डिज़ाइन अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक न्यू डिज़ाइन के साथ। धन्यवाद।